कि नमस्कार वेलकम टू क्रेटिविटी विशुष्मा आज हम बनाने जा रहे हैं अर्भी केपतों की सब्जी ये बहुत टेस्टी बनती है आप भी बनाएंगे तो आपको भी बहुत मज़ा आएगा ये खाने में तो शुरू करते हैं तो ये मैंने चने की दाल को 6 घंटे के लिए भीगो दिया था एक कब चनी की दाल को भीगो था और इसको बाद इसको मैंने पीस लिया है और अब हम इसमें डालेंगे ये अर्भी के पत्ती की सब्जी ये एसी होती है इसको हम दोके अच्छे से इसकी डंठल तोड के अलग निकाल लेते हैं और बारी काट कर इसम हम पहले मिक्स करेंगे कुछ मसालय तो इसमें हम जिंजर गाली का पेस्ट एड एक टीसपून और कुछ अन्य मसाले जो मैं इसमें आड करूंगी वह हैं हल्दी 1 फॉर्टी स्पून ये थोड़ा सा गरब मसाला हाफ टीसपून मिर्च थोड़ी सी हाफ टीसपून धनिया औ और नमक 1-2 TSP एड़ कर दिया है और 1-2 TSP जीरा इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे बैटर आपका गीला नहीं होना चाहिए नहीं तो यह बाइडिंग अच्छी नहीं आएगी तो यह सभी मसालिय मिक्स करके फिर हम इसमें पत्ते भी मिक्स कर देंगे तो यह इसमें मैंने पहले कॉनफ्लोर एड़ कर दिया है इसे भी बैडिंग अच्छी हो जाएगी यह अच्छे से मिक्स करके अब पत्ते एड़ कर दे रही हूं और इसको हम अच्छे से मिक्स करके और एकदम से एक डो जैसा बना लेंगे, यह मैंने एक दम इसको मिक्स करके अच्छे से बैंड कर लिया है, अब हम इसको ऐसे कोफते बना सकते हैं, और इसको हम स्टीम कर सकते हैं, या फिर हम ऐसे रोल करके, बना सकते हैं, और फिर हम सारा स्टीम करके, फिर बाद में कट करके इसको फ्रा प्रोसेस, तो यह मैं कड़ाही को थोड़ा पहले चढ़ा दी थी, जिससे कि पानी थोड़ा गरम हो गया है, और मैंने इसमें सारा जो है, जो भी कोफते बनाया हूं, उसमें रख दिया है, अब हम इसमें धकन लगा कर रख देंगे, लेकिन धकन हम ऐसे नहीं लगाएंगे, हम एक कपड़े से धकन को अंदर की तरफ से कवर करके, फिर हम लगाएंगे जिससे कि जो भी भाब बनती है, वो इन पर वापस आकर ना गिरे, और हमारे कोफते अच्छे बने, सुखे सुखे से बने, तो यह मैंने स्टीम करने लेके रख दिया है, इसको हम 12-15 मिनिट तक स स्टीम करेंगे, इससे ज्यादा नहीं करेंगे, और इसके बाद हम इसको चेक कर लेते हैं, तो 15 मिनिट में अच्छे से स्टीम हो जाता है, लेकिन फिर भी एक बाद चेक जरूर कर लें, अगर कम है तो 2-3 मिनिट के लिए और स्टीम कर देंगे, तो यह चाकू लेकर हम दे अच्छे सिस्टीम हो गया है, अब यह हम किसी बोर्ड पर या किसी भी चीज पर हम इसको लेकर चाकू से कट करेंगे, तो यह साइजेज आप अपने हिसाब से थोड़ा मोटा पतला रख सकते हैं, लेकिन थोड़ा मोटा रखेंगे तो यह टूतेंगे नहीं, इसको मैंने अच्छे साइज भी कर सकते हैं, और ऐसे भी कोफते आप ग्रेवी में डाल कर सबजी बना सकते हैं, लेकिन हम थोड़ा सा शैलो फ्राइ कर लेंगे, तो दो टीन टेबल स्पून इसमें मैंने तेल डाल दिया है, इसको गरम करके और सारे कोफते हम इसमें एड़ कर देंगे और इसको हलका सा भून लेंगे, मतलब लाइट ब्राउन हो जाए, उतना हमें भूनना है, हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है ने कोफते टाइट हो जाएंगे तो ये इसको हम shallow fry कर लेते हैं ये हलके से golden color में हो गये हैं हम मैं इनको बाहर निकाल लेती हूँ और अभी एक side रख देंगे इनको हम ये कुफते चाहें तो आप ऐसे भी खा सकते हैं बहुत tasty लगते हैं deep fry करके आप खाईए वो भी बहुत tasty लगेंगे ये मैंने फिर से सेम पैन में 2-3 tablespoon oil गरम कर लिया है oil गरम हो जाता है तो फिर हम इसमें add करेंगे कुछ मसाले यसे कि ये मैंने half teaspoon जीरा add किया है अजवाइन हम add करेंगे half teaspoon और इसको फटा-फट से mix कर लेंगे और हम add कर देंगे हिंग देखिए हमारे मसाले जलने ना पाए इसलिए हम flame low रखेंगे अब हम इसमें add करेंगे red kashmiri mirch और फटा-फट से इसमें ginger garlic paste और फिर प्याज का paste add कर देंगे ये तीन onion का paste मैंने इसमें लिया है और इसको हम थोड़ा भून लेंगे एक दो मिनट हम इसको अच्छे से भून लेते हैं पहले फिर हम इसमें add करेंगे कुछ और मसाले अब इसमें हम add कर रहे हैं हल्दी half teaspoon और धनिया powder भी हम इसमें add कर रहे हैं और ये जीरा powder फिर से हम इसमें add कर रहे हैं तो ये सब हम अच्छे से mix कर लेंगे ये बडिया से mix हो गया है अब हम इसमें add करेंगे यह चने की पीसी हुई जो आल ठी वो मैंने थोड़ी से बचा लिए थी तो टेबल अब हम इसमें add कर लिया है अब हम इन सब को बहुत अच्छे से भूनेंगे बूनेंगे जब तक की ओयल सपरेट ना हो जाए और कुछ बू अच्छे से ना आने लगे तब तक हम इनको भून लेंगे अच्छे से तो 11-12 मिनट भूनने के बाद हम चेक कर लेंगे कि यह भूने है कि नहीं उसके बाद फिर हम इसमेट करेंगे ग्रीन चिली यह आप अगर तीखा नहीं चाहिए तो आप यह वाला प्रोसेस इसकिप कर सकते हैं आप हरी मिर्च मट डालिए मैंने एक एक हरी मिर्च काट कर डाल दी है spicy टेस्ट अच्छा लगेगा यह मिक्स कर दिये हैं इसको फिर से अब हम इसमेट करेंगे टमाटर का पेस्ट यह मैंने तीन टमाटर को अच्छे ही काट कर ऐसे मिक्से में पीस लिया है हमें इसको बिल्कुल भी प्योरी नहीं बनानी है बस ऐसे हमें पेस्ट जैसे बनाके इसको अच्छे से मिक्स करके इसको फिर से भून लेना है तो ये मैंने इसमें सब डाल दिया जितना भी टमाटर था और ये मैंने इसको अच्छे से भूना स्टार्ट कर दिया है टमाटर हमारे अच्छे से पक जाने चाहिए वह कुल कच्छा पन नहीं होना चाहिए इसमें हम सॉल्ट भी एड कर देंगे और किचन कि मसाला भी समय पर एड कर देंगे जिससे ये भी हमारे टमाटर के साथ अच्छे से पून जाएंगे अब यह हम बढ़ियां से भूल लेंगे जो तक कि ऑयल सेपरेट ना हो जाए तो इसमें भी थोड़ा टाइम लग सकता है दस बारा मिनट तो कि टमाटर को अच्छे से पकने जरूरी हो है हमने इसमें कुछ धनिया पत्ती कटी हुई मिक्स कर दी है यह भी हम भूल लेंगे वाटर मैंने यहां पर 3 cup एड़ किया है और थोड़ा थोड़ा करके अड़ किया है सारा एक बार में नए एड़ किया है जुससे की हमारी जो ग्रेवी है वह हमको समझ में आये ऐसा ना हो जाए कि एक बार में सारा पानी डाल दें और फिर मैं उसको ज्यादा पकाना पड़ और हम इसको ऐच्छे से मिक्स कर लेंगे तूह प्रयों के साथ उसके च्राइव कोंद गर्ममशाला गर्ममसाला 1.2 टी स्पून एड़ लेगे और अब हम इसमें गौफते चुटतक करोंद क Merci all have कुफटी इसमें डाल दिये हैं और दीरे से इसको मिक्स कर लेते हैं और फिर बंद करके हम इसको पका लेंगे 7-8 मिनिट लो टू मेडियूम फ्लैम पर हम इसे रखकर पकाएंगे हमारी सब्जी बढ़ियां से बनकर रेडी हो गई है और अगर आपको यह आज की मेरी रेस्पी पसंद आती तो प्लीज वीडियो पर लाइक और वीडियो को शियर कीजिए और हो सके तो मेरा चैनल भी सस्क्राइब कीजिए जिसे नए नए वीडियो आपको देखने को मिलते अब यह देखिए अभी तक मैंने इसमें धनिया पत्ति आइड नहीं की है तो मैं इसमें आड करूंगे धनिया पत्ति भी आड कर दी है और अब यह सब्जी बुल्कुल रेडी है आप भी बनाएं सब्जी और बताएं कि कैसे बनी है थैंक यू हुआगो